यहां के जो प्रमुख मंदिर है उन में से एक है श्री गणेश जी का श्री सिद्धि दिनायक मंदिर तो पहले दर्शन करते हैं श्री काईश जी के और दर्शन करने के साथ ही साथ ले लेते हैं गणपती बापा का आशिरवाद भी इस मंदिर का निर्माद श्रीमति दियुबाई पाटिल में 16 नवंबर सन 18 सा एट ने करवाय था ये मंदिर और ये तेवता यहां आने वाले किसी भी शर्दार को निराश नहीं करते और सब की मनों का मापूरी करते हैं मुंबई से अब सीधे चलते हैं गुजराव बगवान श्री खिष्ण का ये प्राचीम दौर का भीश मंदर दो हजार वर्षों से अधिक समय से यहां बसा हुआ है माननेका ये है कि दौर का मिधुरी में बगवान श्री खिष्ण का मिवास ठिक इसी स्थान पर गुणा करता था गोंती नदी के किनारे से समंदर के दो द्वार है मौक्षित्वां और स्वर्गत्वार चार धामों में से एक है ये द्वार का दीश मंदर हर साथ यहां क्रिश्व जन्द का उप्सभ बड़े इन धाम से मनाया जाता है अब हमारी यात्रा नर्मदा के उस पार उत्तर दिशाने होगी हम बागा उसी नगरी से होते हुए दर्शन करने जाएंगे चार धामों में से एक और धाम श्री किदारनाद जीगे किदारनाद श्रीजी का मंदर है इसे खुद बांड़ों में बसाया था ऐसा माना जाता है आज का जो मंदर है उसकी रचना बाना सव साल पुरानी है इस मंदर के वार हर साथ केवल अक्षन कुदिया से कार्टिक पूर्णिमा तक यानि लगड़क छे महीं में खुले रहते हैं हर साथ दस लाग से जारा प्थ यहां दशन के लिए आपके लिए आपके हिमाले के गड़वान शेथ की पाहड़ों में बसार बद्वीना तक जी का मंदर भी लगभग तीन हजार वर्ष पुराना है भगवान विश्व के इस मंदर का उलेख महाबहरत महागवत पुरान पद्म पुरान इन सभी गंठों में पाया जाता है तो आईए दर्शन करते हैं श्री बद्री नाथ जी के सद्यों से लाखों करोरों लोग अशारिये का देशी के दिल महागवान विश्व के दर्शन के लिए महाराष्ट के पंडर को पहुंचते हैं महागवान विश्व की इस वारी को कौन नहीं जाता 800 साल पुराना ये मंदिर भक्त पंडलिक की भक्ति का प्रवान भी है और महाराष्ट की संत परंपरा का आधार भी महाराष्ट से अब सीवे चलते हैं जिम्दा दिल पंजाब के स्वर्ण मंदिर में सिखों के चौते गुरू श्री गुरू रामदास जी ने ये मंदिर 1577 में बनवाया था और अठार्वी सरी में महाराजा रंजीत सिंग्जी ने 750 किलो स्वर्म अर्पंकर के दरगात साहिट को सोने से सजाया था ये अकान तख्त है और ये है गुरुरंद साहिब वाहे गुरुजीता खांसा वाहे गुरुजीती फते जो बोले सोने हाँ सच्छी अपाँ हमारा अगला पढाम है पुरी का जगनात मंदे जिसमें बसे हैं साथ-शाथ भगवान श्री कृष्न यानि जगनात बलभद्र यानि बलराम और सुभद्रा भरगवान जगनात का ये मंदिर सुप्रसिद्ध चार दहमों में से एक है और चार दहम की यात्रा की शुरुआत भी यहीं से की जाती है सन 1104 तर में कनिंग देश के राज़ा अनिंत बर्मा ने इस मंदिर का मिर्मान करवाया था और तब से मर्वान जगनात की रख याज़ा पूरे पुष्पवी भिख्या था अब चलते हैं दक्षिन भारत के मीनाक्षी मंदिर की ओड़ मीनाक्षी जगदेवी पारवती का रूप है उनके मंदिर का ये 1000 स्टम्बहों का दालान है 2500 वर्ष पुराने इस मंदिर के 50 मीटर उचे 14 बोकुरा में वास्तु शिर्प के संदर्रे का प्रतीद है इस मंदिर में 33,000 मूपियां हैं और यह दशन के लिए रोज 5000 से भी अधिक भत्ता के हैं यह अपने बाहु बाली का सेट है यह अपाओ पहले काहा थी अपाओ बाहु पहली का भाडिया हमें पहुचाएंगी भारफ के सबसे प्रस्दध मंदर तुर पति वाला जी के दश्वर्ष निरु अभाला जी अब वह दिर वाला जी और सत्तर हजार से भी आते भट यहां पते दिन श्री बालाजी का तर्शन करने आते हैं तो आइए हम भी श्री बालाजी के तर्शन करके उनका आशिरवाद प्राप्ट करते हैं अब इस तीर्थ यात्रा के समापन का समय आ गया है पर इसे समाप्ट करने से पहले चलते हैं श्री और ले लेते हैं साई बाबा का अशिरवाद यही वो सौ साल पुरानी शिरवी है हमारे साई की शिरवी प्रशत हुए देखे साई निकल गए किसमों बाल गए मों के मन में श्रत्था की इसे दो साई बाबा के आशिरवाद के साथ इस्तीर याक्रा का समापन करते हैं हमें आशा है कि आपकी याक्रा सफल हुई और आप हमें फिर से आपकी सेवा करने का मौका जरूर देंगे नमस्का